पूर्व प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा के सांसद पोते प्रज्वल रेवन्ना का सेक्स स्कैंडल आने के बाद कर्नाटक की सियासत में भूचाल तो आ ही गया है, लेकिन अब जेडीएस सांसद और एनडीए के प्रत्याशी प्रज्वल रेवन्ना का कांड यूपी की सियासत में गूंज रहा है। congress सपा के तमाम नेता प्रज्वल रेवन्ना को लेकर पीएम modi को घेर रहे हैं। वहीं अमेठी में congress के पूर्व एमएलसी दीपक सिंह ने इस मामले पर केंद्रीय मंत्री और भाजपा प्रत्याशी स्मृति ईरानी को आड़े हाथों लिया है। दीपक सिंह ने एक बयान जारी करते हुए कहा कि स्मृति ईरानी महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं, उन्हें महिलाओं का दुख साझा करने के लिए जिम्मेदारी दी गई है, लेकिन उनकी पार्टी के समर्थित प्रत्याशी के तीन हजार ऐसे वीडियो वायरल हुए हैं जिसमें वह लड़कियों, महिलाओं को अपना शिकार बना रहा है। इस पर स्मृति ईरानी क्यों चुप हैं?
स्मृति ईरानी जी, भारतीय जनता पार्टी ने आपको महिला विकास मंत्री शायद इसलिए बनाया होगा कि आप महिलाओं के मुद्दे पर अपना पक्ष रखेंगी, उनका हित करेंगी, उन पर बोलेंगी। लेकिन जिस तरह से आप लगातार चुप रहती हैं, चाहे उन्नाव घटना हुई हो, हाथरस घटना हुई हो, महिला पहलवानों के धरने पर उनके दुराचार के मामले रहे हों, या मणिपुर में जिस तरह से बीभत्स घटना को पूरे देश ने देखा और शर्मिंदा होना पड़ा था, तब भी आप चुप थी। हद तब हो गई जब पूरे देश ने भाजपा समर्थित प्रत्याशी प्रज्वल रमन्ना का तीन हजार से ज्यादा बीभत्स वीडियो देखे, दुराचार के, अत्याचार के। जिस तरह से ऑन कैमरा महिलाओं के साथ उसने दुराचार किए हैं, शायद आज तक के इतिहास में किसी ने ऐसा नहीं किया होगा। जब पूरा देश प्रज्वल रमन्ना के वीडियो पर शर्मिंदा था, तब आप गौरीगंज में एक यात्रा निकाल रही थी, डांस किए जा रहे थे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं नेताओं द्वारा, उसको समर्थन प्राप्त था आपका। यकीनन अगर आप महिला होने के नाते जरा सा शर्म बची हो, पहले नहीं बोली हैं, आज दो शब्द बोल दीजिए। प्रज्वल रमन्ना ने जो हजारों दुराचार किए हैं उस पे अपने मुंह खोल दीजिए, अन्यथा आने वाले समय पर ना अमेठी माफ करेगी, ना इतिहास आपको माफ करेगा।
आपको बता दें कि प्रज्वल रेवन्ना कर्नाटक की हसन सीट से जेडीएस पार्टी के सांसद है और 2024 के चुनाव में भाजपा और जेडीएस गठबंधन के प्रत्याशी है। हासन सीट पर दूसरे चरण में मतदान था। प्रज्वल के समर्थन में प्रधानमंत्री narendra modi ने रैली भी की, लेकिन मतदान से ठीक पहले कथित रूप से प्रज्वल रेवन्ना के सैकड़ों वीडियो वायरल होने लगे, जिसमें वह घर की नौकरानी से लेकर अधिकारी, कर्मचारी, नेता जैसी सैकड़ों महिलाओं के साथ आपत्तिजनक हरकतें और दुराचार करते दिख रहे हैं। वीडियो वायरल होने के बाद प्रज्वल रेवन्ना और उनके विधायक पिता पर मुकदमा दर्ज किया गया है, लेकिन मुकदमा दर्ज होने से पहले प्रज्वल जर्मनी भाग गया। ऐसे में चुनाव के वक्त इस मामले के तूल पकड़ने से भाजपा और पीएम modi की टेंशन बढ़ गई है और अब पूर्व एमएलसी दीपक सिंह इस मामले को अमेठी में उठाकर स्मृति ईरानी की दिक्कतें बढ़ा रहे हैं। हालांकि जेडीएस और भाजपा की तरफ से इस कांड के पीछे इशारों इशारों में congress पर इल्जाम लगाया जा रहा है। Bureau report, NTTV Bharat.